नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने एजुकेशन और सबसे तेज न्यूज वाले चैनल में। दोस्तों चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों आपको पता है कि आंगनबाड़ी से जुड़ी जो कोई भी अपडेट्स होती हैं वो सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं, वो भी विद प्रूफ के साथ, पूरी ऑथेंटिक खबर के साथ। जी हाँ आंगनबाड़ी बहनों, आज की जो आंगनबाड़ी से संबंधित अलग अलग राज्यों की जो खबर है वो आपको इस वीडियो में मिलेगी कि रुका मानदेय भुगतान, साथ ही दोस्तों इनको प्रोत्साहन राशि भी मिलने वाली है। आशा वर्करों को एक हज़ार रुपये और आशा फैसिलेटरों को पाँच सौ रुपये की राशि प्रति माह के हिसाब से इनको कोरोना ड्यूटी सर्वे ड्यूटी भत्ता दिया जाएगा। साथ ही अठारह हज़ार रुपये बड़ी सैलरी सरकारी कर्मचारी भी घोषित। तो चलिए फ्रेंड जान लेते हैं पूरी अपडेट। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण बनने वाली है तो वीडियो को बिना स्किप के अंदर जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज की सबसे पहली अपडेट्स की। और सबसे पहली अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो, धरना प्रदर्शन स्थल से सीधी खबर निकल के आ रही है। आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं ने समाहरणालय पर किया है उग्र प्रदर्शन। जी हाँ दोस्तों, अपडेट सहरसा से हैं बिहार के कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को सरकारी कर्मचारी का दर्जा देने, भुगतान के लिए डीबीटी सिस्टम को नियमित लागू रखने समेत पांच सूत्री मांगों के समर्थन में बुधवार को सेविका सहायिका संघ ने समाहरणालय पर उग्र प्रदर्शन किया और सुपर बाजार से जुलूस की शक्ल में सैकड़ों की संख्या में सेविका सहायिका नारेबाजी करते हुए शहर के विभिन्न मांगों का भ्रमण कर समाहरणालय पहुंची और समाहरणालय स्थित मुख्य द्वार के अलावा इंदिरा चौक को चारों ओर से घेरा बनाकर इन लोगों ने लगभग डेढ़ घंटा सड़क जाम कर आवागमन बाधित कर आंगनबाड़ी सेविका व सहायिकाओं के प्रदर्शन के कारण लॉकडाउन और शारीरिक दूरी व्यवस्था की पूरी तरह से धज्जियां भी उड़ चुकी हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि आंगनबाड़ी बहनों द्वारा अपने विभिन्न मांगों को लेकर सड़कों पर किया जा रहा प्रदर्शन। सरकार से एक ही मांग लगाए बैठे हैं कि हमारा जो मांगे हैं, जो भी मांगे हैं वो जल्द से जल्द पूरी की जाए। और अगली जो अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखते हो, वीडियो में शुरू होते ही मैंने आपको बताया था कि आशा वर्करों के एक हज़ार रुपये, फैसिलेटरों को पाँच सौ रुपये मिलेगा एडिशनल इंसेंटिव राशि। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खुशखबरी यहाँ पर आप देख सकते हो। बठिंडा से दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है। कोरोना महामारी के दौरान अपनी जान की परवाह किए बिना फ्रंट लाइन पर खड़ी होने और डोर टू डोर सर्वे करने वाली पंजाब की सभी आशा वर्कर और फैसिलेटर को सरकार ने एडिशनल इंसेंटिव देने का फैसला लिया है। इस बारे में सेहत विभाग ने प्रदेश के विभिन्न सिविल सर्जनों को एक पत्र भेजकर नेशनल हेल्थ मिशन के तहत काम करने वाले आशा वर्कर और फैसिलेटर को जनवरी से जून 2020 तक एडिशनल इंसेंटिव देने के आदेश जारी कर दिए हैं। इसके तहत एक आशा वर्कर को एक हज़ार रुपये प्रति माह और फैसिलेटर को पाँच सौ रुपये प्रति माह का एडिशनल इंसेंटिव मिलेगा। और सरकार के इस फैसले के बाद जहां आशा वर्करों व फैसिलेटरों खुश भी हैं, वहीं दूसरी तरफ इस बात को लेकर नाराज भी हैं कि सरकार ने अभी तक उनकी एक भी मांग को पूरा नहीं किया है। सत्ता में आने से पहले सरकार ने उनकी सभी मांगों को जल्द पूरा करने का भरोसा दिया था और आशा वर्करों का कहना है कि बेशक सरकार ने उनकी मांगों को पूरा नहीं किया, लेकिन कोरोना महामारी के दौरान पीछे नहीं हटी और फ्रंट लाइन पर खड़ी होकर काम किया और करती आ रही हैं। वहीं सरकार की तरफ से जारी पत्र में लिखा गया कि सभी सुविधाओं में अगले आदेश तक आशा वर्करों व फैसिलेटरों को मियत मिल सकती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखो बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है पंजाब के बठिंडा जो भी आंगनबाड़ी बहन है पंजाब के रहने वाले, उनके लिए बड़ी खुशखबरी कि अब इनको मिलेगा एडिशनल इंसेंटिव, यानी कि अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि इनको दी जाएंगी। आशा वर्करों को एक हज़ार रुपये और साथ ही दोस्तों आशा फैसिलिटेटर को पाँच सौ रुपये मिलेंगे एडिशनल इंसेंटिव के राशि। और अगली जो अब दोस्तों अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि लातेहार दस हज़ार रुपए रिश्वत लेते महिला पर्यवेक्षिका के रंगे हाथ गिरफ्तार, आंगनबाड़ी सेविका से मांगी थी घूस। दोस्तों ये अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो बालूमाथ लातेहार से हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो बाल विकास परियोजना बाल, बालूमाथ कार्यालय से बुधवार को महिला पर्यवेक्षिका लीला कुमारी राम को दस हजार रुपये रिश्वत लेते एसबी ने गिरफ्तार कर लिया और लीला कुमार राम ने एक आंगनबाड़ी सेविका से मानदेय दिलाने के लिए बीस हजार रुपये घूस की मांग की है और एसबी टीम ने उसे गिरफ्तार कर पलामू ले गए हैं। पलामू एसीबी टीम ने बताया कि सेक्टर थ्री और सात की महिला पर्यवेक्षिका लीला राम को आंगनबाड़ी सेविका ने दी है किस्त में पाँच पाँच हज़ार रुपये का भुगतान कर चुकी हैं। इसके बाद लीला राम ने और दस हज़ार रुपये देने पर मानदेय भुगतान करने की बात भी कही है। और अगली जो अपडेट निकल कर आ रही है कलायत से है कि आंगनबाड़ी वर्करों को नहीं मिल रही है मास्क, सैनिटाइजर जैसी बुनियादी सुविधाएं। तो जी हाँ दोस्तों, अपडेट यहाँ पर आप देखो फील्ड में काम करने वाले कोरोना योद्धा की बुनियादी सुविधाएं भी मिलने से उनमें रोष व्याप्त है और एक और बुनियादी सुविधाओं की मांग को लेकर आशा वर्कर पिछले ग्यारह दिनों से धरने प्रदर्शन में लगी हुई हैं। दूसरी ओर आंगनबाड़ी वर्करों से फील्ड में काम तो लिया जा रहा है पर उनके पास जरूरी साधन तक उपलब्ध नहीं है। गांव मटोर में आंगनबाड़ी वर्करों ने बच्चों में राशन तो बांटा पर घरों तक राशन पहुंचाने के लिए ना तो उसके पास पॉलीथीन है ना ही कंटेनर है। और अगली जो अपडेट यहाँ पर आप देखो आशा कार्यकर्ताओं ने बारिश में निकाली है रैली। जी हाँ दोस्तों, अपडेट फरीदाबाद से है कि आशा वर्कर यूनियन ने बुधवार को बा-, बादशाह खान अस्पताल के प्रांगण में नीलम चौक पर तक हाथों में छतरी लेकर रैली निकाली और नगर निगम चौक पर आशा कार्यकर्ताओं ने जमकर नारेबाजी भी की है। और नेक्स्ट जो अपडेट निकल कर आ रही है, अच्छी खबर आंगनबाड़ी केंद्र पर न्यू न्यूट्री गार्डन व पोषण वाटिका विकसित। दोस्तों यहाँ पर आप देखो ये अपडेट नीम का थाना से लगाई गई राजस्थान से है। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा न्यू एंट्री गार्डन व पोषण वाटिका विकसित करने के अभियान के तहत डाणी बावरियों वाली में कार्यक्रम हुआ और सीडीपीओ संजय चेतानी व सरपंच सुरेश खेरवा ने पौधारोपण कर पोषण वाटिका शुरू भी करवाई है। दोस्तों ये थी पूरी अपडेट्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, साथ ही चैनल पर फर्स्ट बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर जरूर प्रेस करेगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thanks for you watching my video.